आपने सुना ही होगा कि एक राजा था बहुत ही कुरूर राजा था और ये राजा इतना कुरूर था कि उसके सामने कोई भी कुछ भी बोलने को ढरता था और वो राजा के सामने अगर कोई उची आवाज में कुछ बोलता तो उसको खतम करता था ऐसा राजा एक दिन उसने बिना कपड़ों के अपने शहर में गोड़े पे बैठ कर गूम रहा था और कोई भी वेक्ति उसको बोली नहीं पा रहा था जब एक बच्चे के सामने से वो राजा गुजरा वो बच्चा जोर से हसने लगा और बोलने लगा कि अरे राजा तो बिना कपड़ों के शहर में गूम रहा है इस कहानी से प्रेदना लेकर हमने इंदोर जिले में ऐसे ही बच्चों का एक फौस तयार किया जिसको हमने वानर सेना का नाम दिया और इंदोर सेना के बच्चों ने तो अद्बुत काम किया ये बच्चे रोज सुबह चार बजे उठकर अपने अपने गाओं के खुले में सौच करने वाले जगाओं पे जाते थे वहाँ पर अपने विजिल लेकर विजिल बजाते थे और जो खुले में सौच करने के लिए जाते थे उनके डब्बे डोलना और उने बताना कि आप जो कर रहे हो ये खुले में जो सोच कर रहे हो ये गलत है इस तरह के काम से जिस तरह से राजा को बच्चा ने एक बच्चे ने बताया कि आप बिना कपड़ों के शहर में गुम रहे हो वैसे ही वानर सेना के बच्चों ने खुले में सौच करने वालों को बताया कि आप जो यह काम कर रहे हो यह शर्मिंदगी वाला काम है और जब लोगों को मैसूस हुआ कि वो जो काम करने गलत है तो वो अपने घर पहुँचे और खुदी अपने घर में सोचाले बनाए और खुले में सोच करना बंद कर दिया इस तरह से वानर सेना के बच्चों ने एक अद्बुत काम करते हुए इंदोर जिले के 312 ग्राम पंचायतों में हर गाओं में खुले में सोच मुक्त वातावरा निर्मित करने में अपना अभुतपूर योगदान दिया शुरुआत में तो कुछी बच्चों को हमने इस वानर सेना के दल में जोड़ा था पर दीरे दीरे जैसे माहोल बनता गया और बच्चे इस वानर सेना के दल में जोड़ना चाह रहे थे और वो और बच्चे अपने आप खुले में सोच मुक्त वातावरा निर्मित करने के लिए उत्सुक्ता के साथ भाग लेने आये थे फिर हमने धीरे धीरे करके हर गाउं में जितने बच्चे जूड़ सकते थे छोटे बच्चे सब को जोड़ा और प्रत्यक गाउं में वानर सेना को निर्मित किया